कि रूम में जाके मिश्टर हर्ष को अनास्थेशा देके ले के आओ, ओके? ओके साथ वो सुदर्शन का बेटा है, तो डियाने उसी से मैच होगा ना अब तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी संपत्ती सुदर्शन के बेटे को मिल जाएगी और तब तक के लिए तुम्हें तडपना होगा, तडप तडप के जीना होगा बस थोड़ी देर में तुम्हें इस जिन्दगी से छुटकारा मिल जाएगा तरवाजा खुलेगा, प्रिगर दमेगा और तुम मर जाओ के हर्षा, गुटबाई खर जा होगा प्रिम झाति कर दो प्रिम तरवाजा खुम्हें पुम्हें कि अचाँ चाल को डिल चाल आपकेशना भना यार कि अचाँ आपकेशना कि अचाँ अचाँ व। अचाँ दो अचाँ अचाँ कैसी लगी सर वो बचेगा क्या अभी डिसाइड नहीं किया है अच्छी है एक्चली सुदर्चन जी ने भी मुझे का आइडिया दिया है सुदर्चन किस लिए अगा और इसलिए उससे दोस्ती करनी चाहिए जब वो नस्दीक होगा तो उससे मारना बहुत आसान हो जाएगा उसने बिल्कुल मुझे शकुनी वाला आइडिया दिया मुझे बहुत अच्छा लगा सर सचकौन तो कमाल का आइडिया है अब आगे होता है वो दोस्त की रूप में आता है बट एक्चुली में वो बचाने नहीं आता सर मैंने सुदर्शन को बोला कि उन्होंने तो आपको बचाने की कोशिश की थी अगर उन्होंने बचाने की कोशिश की थी इसका मतलब है कि वो फ्रेंड्शिप निभाना चाहते हैं बस भगवान करे की मेरी ये स्टूरी ना काम्याब हो जाए तो कैसी लगी आपको सर अब आगे क्या होगा मुझे सोचना पड़ेगा व्यासे सुदर्शन की तरह आपको भी कोई आइडिया है तो मुझे बोलिएगा मुझे थोड़ी हेल्प हो जाएगी एंड कंग्राचुलेशन सर वन्स अगें उस टील के लिए अच्छा में चलता हूं बाबाई रगु बहीए उसने एसा क्यों बोला सुधर्शन या राइटर सुधर्शन अब गी मैंने उसके बाप को नहीं मांञा रहे दाउद के हांतों से यह सब हुआ है वो मान नहीं रहा है जब कि सब कुछ दाउद नहीं किया है भाया उसके बाप के मानने पर एक अफवा फेली थी कैसी अफवा? संपत्ती सुदर्शन ने ही उनके बाप को मारा है प्रोपरटी के लिए ऐसी अफवा थी इंग्लेंड में तुझे अकेले छोड़तर मैंने गलती कर दी तेरी मॉडलिंग ही इसका कारण है इधर ही रोकते और मैं जिसतरह रहूंगा अगर तू भी उसीतरह नहीं रहेगा तो मैं भूल जाऊंगा कि तू मेरा भाई है और मैं तुझे मार डालूंगा आगे क्या करना है समझ में नहीं आ रहा है जब मैंने अपने चाचा को बोला कि मैं हीरो बनूगा तो मुझ पर भडग गया और मुझे घर से निकाल दिया साब बुढ़ों की यही हालत है उस पेचारे ने सिर्फ यही बोला कि वो इंग्लेंड से बड़ा मॉडल बनकर आएग इसलिए शायद उसका भी भडग गया होगा पेचारा तो रहा था मैंने जा के समझाया क्या समझाया तुन अब क्या समझाया तुन अब हम दोनों एक हैं अपने भाई से डर कर जिंदेगी बरबाद मत कर मैं हूना हम दोनों मिलकर सब तो ठीक कर देंगे रजए पहले क्यों इसका मतलब है किसको पता जब तक तेरी लड़की आएगी वो आपसे कुछ बात करनी थी मुझे हम दोनों शादी करने वाले है तो एक दूसरे को जानना भी जरूरी है ना इसलिए थोड़ा बैठके बाते कर लेते हैं ना तो फिर कल कल वो एक्स्क्यूज मी कल स्विमिंग है याद है ना हां कल वो है अ डे आफ्टर तुमोरो दन फाइन हाई मेरा हात में छोड़ो थोड़ी मस्ती कम करेगा तू ठीक है पर तुमने दवा क्यों नहीं लिया यह सांस को बंद कर देती है अगर इसको दिया गया तो सुधर्शन अपने दोस्त को मारने का ट्राइ कर रहा है ऐसा डाउट हो जाएगा हमारा प्लैन भी स्ट्रॉंग हो जाएगा और उसके बाद क्या हुआ कुछ अलग ही सोच रहा हूं मैं कुछ तू करना पड़ेगा तुम्हारा फ्रेंड नहीं आ रहा है क्या आयो वो कुछ भी सोचता रहता है उससे सोचने दे हम इंजॉय करते हैं कम आन को या ओके नौ कैच मी तुम्हारा प्रेंड जाएगा वी सुवड़े का निया मिना जाखते हैं क्या हुआ गाना मैं छाउत इतक्ष्पिस बिटों ही सब्सक्राइब नीचे आपकी फिलिम में मुझे भी कोई रोल मिलेगा क्या ऐसा यह फासी लगाकर तू मर जा रोल मांगेगा वह मेरे दोस्त की आवाज है हेए जल्दी आओ जल्दी आओ मसल के सुवाज अप क्या करें टेंशन मतलो एक काम करो चीनी के पास जाओ और अलेकशीर का इंजक्शन लेओ जल्दी जाओ जल्दी जाओ जल्दी जाओ मैं आता हूं मुझे अकेला चोड़के कहा जा रहा है यार कि अ कर दोग रहा हा हूं मुझे अबाल गणा रहा ही यार है है जा रहा हूं मुझे अ कि अ आता हूं मुझे है याधार बश्चाइब कर दो जो जोड़ें पहले के ओल पचास में ली देना उनको नहीं तो नारोलाइसिस हो जाए उनको करेंजी दयो पताँ चास अटेर हुआ जाका उनकþ भाल करते में लीकादता करी देना चास में जुआज orbitsर्भा यहाईसि को पताईश। । इससे तक ही तो कहीं मेरे बचा ले बचा लेंगे भूख मार अबूख क्या मूँ से मूँ लगा कि फूख मार अब अभे मैं सांस मिले पा रहा हूं जल्दे बार हूं आने वाला है जल्दी मार अ मारना वावन, यू सेफमा लाइए साहब कुमत बताय थालेगा प्लीज साहब भुष नहीं हमेए अरे डरो मत्युक्र यह बिकुल ठीके तुम्हें कुछ नहीं होगा डूंट वरी दूंट वरी ाोगा जो आफ चिनी तुझे लगता है यह अंडर्वर्ड लोगों के साथ पसा कर मैं अंडर्ग्राउंड हो जाओंग यह सोचके डर लग रहा है ऐसा क्यों बोल रहे हो हां चिनी ऐसे ही लग रहा है इसलिए कल नहीं बोल पाय करके पस्ताना नहीं चाहता है पधार यह यह रणिव्यूस्ट कुछके डर्ख यह डर्ख जाव मैं उसे मुझे जोलना ओपाग cana, प्रफोस्ट दीपक नाम के लड़के ने मुझे प्रपोस किया था तो मैंने भी हा कह दिया फिर दीपक मैंगलोर से मुंबई आ गया मैं शादी करूंगी तूसी से ऐसा मैंने ममी पापा से कहा तो उन्होंने मना कर दिया मैं उसको ढूंडते हुई मुंबई आ गई तो मुझे पता चला कि उसके अनेक संबंध है क्या था अरे दूसरी लड़क तुमें सुनने में गंदा लग रहा है तो सोचो मुझे कैसा लग रहा होगा चिनी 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 पुरानी बाते भूल जा अगर शाहिद कपूर ये सोचता की उसकी इश्क्विस फ्लॉप हो गई और वो जब भी मेड बनाने का चांस ने लेता तो इतनी बड़ी हिट जब पाता किया उस फ्लॉप के ले मुझे चोल रही है चिनी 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 मैं तेरे विना जीनिका सोच भी नहीं सकता अगर चीए भी सका तो मुझे उस्नेदकी नहीं चाहिए चिनी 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 अप क्या जब आपने मुझे चाबी दी तो हम वहां गए कैसे हुआ जब आपने मुझे चाबी दी पता चला कैसे हुआ कैसे किसीने मापने करने के लिए रगे ऐ होगया हुआ इस बॉक्स को कोई अकले नहीं उठाया होगा दो जनको भी भारी बढ़ेगा यह इसका मतलब यह है यह सब करने के लिए पूरा गैंग आया होगा यहां पे मतलब कि क्या कहना चाहता है तू तुमको दिया था रगू सुदर्शन के पंद्रा सो करोड का माल ऐसे नहीं गया बुझेगा इस जंगल के अंदर कोई बाहर का आत्मी नहीं आ सकता अंदर वाले का ही काम है अंदर वालों ने ही किया होगा लेकिन कौन चाबी तो आपके पास ही थी डूप्लिकेट चाबी बनाने को कितना डाइम लगता है तुम लोग रूम में जाओ आप सबसे मैं बात में बात करता हूँ देखिया अंकल खाम खामे आउट उस दिन आपका शक सही था भाई चाबी उनके पास ही थी उनके लोगों में से किसी ने लोकर तोड़ा चाबी उनके पास ही थी उनके लोगों नहीं लोकर खोला तो डाउट उनके उपर जा सकता है लेकिन लोकर तोड़कर कोई ले गया सुदर्शन के पास चाबी नहीं थी लोकर तोड़कर सारा सामान ले गया इसा शक मेरे उपर कर रहे हैं अब वो डॉमनिक इधर मुझे मार को कहां से लाव मैं सारा कलेक्षिन जमा करें तो भी 400 करोड ही होगा उतने का ड्रग सप्लाई तो एक ही आदमी कर सकता है जुनैद माल पानी वाला जुनैद आप गुरुवार को चिकन नहीं खाते हैं आज बुद्धवार है वह पता है लेकिन आप गुरुवार को नहीं खाते हैं न मुझे मारने के लिए कितनी कोशिश की थी तूने जितनी बार तूने मुझे मारने की कोशिश की थी उतनी बार डॉमिनिक मेरे साथ बिजनिस करती थी पता है मैं पहले दाउद के साथ काम करता था इस बज़े से और मेरा तेरे जैसा पॉलिटिक्स में कनेक्शन नहीं है करके मुझे याद भी नहीं है कि चुनेद इस बार मेरी मदद कर हमने कभी किसी की मदद की है क्या नहीं व्यापार करते हैं तो पंद्रासो करोड कीमती ड्रक्स को जमा करने के लिए क्या है तेरे पास क्या चाहिए अपनी बेटी की शादी मुझसे करवा दे तब तू डॉमिनिक के साथ जो भी बिजनिस करेगा तो मैं तेरा पार्टनर बनके रहूँगा